वेल्कम बैक टू मैं चैल गाइज तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम बागिस्वत हम जा रहे हैं तो हम निकल चुके हैं घर से बागिस्वत हम के लिए तो आप लोग देख रहे हैं कि हम लोगो ट्रेन में पता नहीं कैसे जगह मिल गई थी और इतना ज्यादा क्राउ को या पिर सनीवार को दर्शन करना चाहिए इस वज़े से मुझे लगता है कि शायद बहुत जादा भी थी सो अभी हम लोग छतरपूर खजराह स्टेशन है बहुत चुके हैं तो यहां पर बहुत ही यादा स्टेशन पर भीरती सब लोग आसपास बैठे हुए थे अपनी अब भी आएंगे वेत्रेन का वेट कर रहे ते कर दोफ्रेंस से हुवे थी एन आप यहां का बस स्टेंड देखिए महां का आउटो स्टेंड देखिए कितना ज्यादर वहां पी था कि सब लोग इतना तैस प्राव पर घृती वहां पर तो कि मैं आपको अच्छे से आप देख लिए खजराहू लिखा भी है अब भी हम लोग अभी आएंगे वेटिंग रूम में वेटिंग रूम में थोड़े बैट के पर दो रेस्ट करते हैं और आप लोग यहां का इस्टेशन देख लीजिए यहें वहां का खजराहू इस्टेशन काफी अच्छा है बट क्रावट की वज़े समझें तो पुछ समझ में नहीं आ रहा है कि बहुत जा रहे हैं गढ़ा जहां पर बागेस्वर धाम मंदीर है जहां पर धिरेंद श्रास्त्री जी अपना पंडाल लगाए हुए हैं जहां पर कथा बगेरा कहते हैं काफी बड़ा पंडाल हैं आपर का दर्शन महां पर दर्शन कर रहे थे क्योंकि आगे की साइट से फ्रंट पेर से इतना जादा क्रावट था कि हम जगए नहीं थी आप यहीं समर्स लीजे देख लीजे पीछे जब इतनी जगए नहीं तो आगे कैसे जगए हो सकती है और उसमें पीछे सब लोग आदे ज्या इन्हें तो आप सब जानते ही होंगे यह हैं धीरेंद शास्त्री इन्हें कौन नहीं जानता होगे नहीं सब जानते ही होंगे और यह वहां के हैं यह हैं बागेस्वर धाम के हनमान जी बाला जी और भी हम लोग इन्हें कई नामों से जानते हैं यह हैं यमना जी यह हमें व